Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है भारत is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे भारत के मशहूर पत्रकार Anju Pankaj जी को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी हिंदुस्तानी शेरनी और हम सबकी चहेती दबंग वकील Nazia Elahi Khan जी, और ये दोनों बात करेंगी चुनावों पर। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
तो ये जो मैनिफेस्टो है कांग्रेस का, जब ये जारी किया गया था हैदराबाद में, तो याद कीजिए राहुल गांधी की जो स्पीच है उसका एक हिस्सा जो था, पर्टिकुलर हिस्सा, वो म्यूट कर दिया गया था। सोशल मीडिया पर आप राहुल गांधी की स्पीच को अगर सुनना चाहेंगे किसी भी जगह पर, चाहे वो इनका ऑफिशियल अकाउंट हो कांग्रेस का या राहुल गांधी का हो, उनमें वो इतना पोर्शन म्यूट किया हुआ है जहां पर वो ये कहते हैं कि हिंदुस्तान की संपत्ति किसके हाथों में, ये पता लगाएंगे। और एक टीवी चैनल ने पूरा का पूरा पूरा का पूरा भाषण सुना है जिसमें पता चलता है कि सही मायने में ये बात राहुल ने बोली थी। तो क्या आपको लगता है कि कहीं कांग्रेस फंस ना जाए इसलिए पहले से वो ये रणनीति बना रहे थे और राहुल गांधी के भाषण का या मैनिफेस्टो को लेकर जो भाषण दिया था उसमें उतना पोर्शन म्यूट कर दिया गया था एक साजिश के तहत, ताकि ज्यादा लोगों तक ये बात ना पहुंचे और बात भी बन जाए, क्योंकि हैदराबाद में जारी किया गया था मैनिफेस्टो, इसके मायने भी हमको समझने चाहिए।
देखिए, बहुत जमाने से हम अपने कान से सुनते आ रहे थे कि बीजेपी का बी टीम असदुद्दीन ओवैसी है, जबकि मैंने चार दिन पहले प्राचीन हनुमान मंदिर के चौखट पर खड़े होकर के मैंने कहा कि हम जैसे मुसलमान भारतीय जनता पार्टी के पास हैं, उनको ओवैसी जैसे लफंदर और चिटिंगबाज मुसलमान की जरूरत नहीं। और जब हैदराबाद से कांग्रेस ने अपनी को अपनी अपना कोई कैंडिडेट खड़ा ही नहीं किया तो समझ में आ गया कि ओवैसी एक्चुअली में किसका बी टीम है। जानबूझ करके राहुल गांधी के उस स्पीच को, उस स्टेटमेंट को म्यूट किया गया ताकि सनातनी जो है वो जागरूक हो जाए और सनातनियों को समझ में आ जाए कि अगर अगर खुदा ना खास्ता कांग्रेस की सरकार दोबारा आती है तो किस तरीके से हिंदू को काटा जाएगा, हिंदू को मारा जाएगा, हिंदू के साथ अत्याचार किया जाएगा, हिंदू की वेटिकन सिटी जो अयोध्या बनी है उसको दोबारा छीना जाएगा। और यहाँ पर जैसे पहले शरिया लॉ लागू किया गया था वैसे ही यहाँ पर शरिया से पूरा भारत चलने की चलने की पूरी प्रक्रिया और स्ट्रेटेजी को बनाया जाएगा। अब क्या सन, भारत के सनातनी भूल गए हैं कि उन्नीस सौ पचास में आर्टिकल पच्चीस कौन लेकर आया था, जिसमें धर्म परिवर्तन को मान्यता दी गई थी। और ये देश जानता है, दुनिया जानता है कि भारत में किसका धर्म परिवर्तन सबसे ज्यादा हुआ। कौन मुसलमान ने धर्म परिवर्तन किया? किसी ने भी नहीं किया। हिंदुओं का धर्म परिवर्तन करवाया गया।
उन्नीस सौ पचास में आर्टिकल अट्ठाईस ला करके और आर्टिकल तीस ला करके क्या किया गया? आपके मंदिरों का पावर नेहरू ने अपने हाथ में लिया और और बगल में All India Muslim Personal Law Board, Darul Uloom Deoband Jamaat और और ओवैसी का ओवैसी का सारा कारोबार चल रहा था उसके उसके अब्बू जान का, लेकिन उस पर तो नेहरू ने कुछ भी नहीं बोला। सारे मुस्लिम, लाखों मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन उस वक्त भी खुल रहे थे और पांच ऐसे ऐसे मुसलमान एजुकेशन मिनिस्टर को बनाया गया, कांग्रेस ने बनवाया, जिसने सिर्फ और सिर्फ ये फोकस किया कि हिंदुओं को उसके गुरुकुल और सिविलाइजेशन से कैसे दूर करना है, और किया गया और किया गया। All India Muslim Personal Law Board पर कभी कभी इंदिरा गांधी ने, राजीव गांधी ने, मनमोहन सिंह ने कभी भी आवाज नहीं उठाई कि जब संविधान है तो फिर All India Muslim Personal Law Board की क्या जरूरत है। देखिए, भारत को भंगिस्तान बनाने की पूरी कोशिश की जा रही है, पूरी की पूरी कोशिश की जा रही है, और इसमें सबसे बड़ा कर्तव्य का पालन राहुल बाबा कर रहे हैं। आपको क्या लगता है कि राहुल बाबा जो ऐसे ऐसे करके बात करता है वो कार्टून है? नहीं, बिल्कुल नहीं है। वो अपने अपने खानदान के रिचुअल्स को पूरा करता है। अगर नेहरू गया था बाबर के कब्रिस्तान तो दो हज़ार पाँच में राहुल बाबा भी गया फूल चढ़ाने के लिए। कैसे अपने अपने पिता को भूल जाएगा, कैसे अपने परदादा को भूल जाएगा, कैसे अपने दादा को भूल जाएगा? कहीं ना कहीं मुसलमान का खून तो रगों में दौड़ रहा है ना राहुल बाबा के। जिसको केस करना है करके दिखाए मेरे ऊपर, पूरा शिजरा खोल दूंगी मैं राहुल बाबा का। फिरोज गांधी था कि फिरोज खान था कि वो मैं वो मैं बहुत अच्छे से खोलना जानती हूँ। हम कैसे भूल जाए कि एक महीना पहले दारुल उलूम देवबंद जमात ने गज़वाए हिंद का ऐलान किया था, भूल जाए? हम कैसे भूल जाएं कि हमारे बापूजी ने महावीर मंदिर में कुरान की आयतें पढ़ी थी। हम कैसे भूल जाएं कि आजादी के वक्त सात करोड़ मुसलमानों से हमारे बा, हमारे बापूजी को बहुत हमदर्दी और बहुत मोहब्बत थी, पर बिरासी परसेंट हिंदुओं को वो कभी भारत की ताकत और अपनी ताकत नहीं समझे। हम कैसे भूल जाएं कि मुगल बादशाह अकबर ने तुलसीदास को जब जेल करवाया था तो जेल में उनको हनुमान चालीसा लिखना पड़ा था। हम कैसे भूल जाए, कैसे भूल जाए? और ये बाबर आजम और ठरके आजम आज ये सोच रहे हैं कि राहुल बाबा की स्ट्रैटेजी असदुद्दीन ओवैसी के साथ मिल करके, दारुल उलूम और देवबंद के साथ मिल करके, आरफा खानम शेरवानी के साथ मिल करके पूरी हो जाएगी। हम कैसे भूल जाए कि हिंदुस्तान तेरे टुकड़े होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह करने वाला आज आज कांग्रेस का बहुत बड़ा नेता है। और कुछ ऐसी जिहादन है जो आजकल मोदी भक्ति करती हुई बड़े बड़े चैनलों पर अपनी शान को ज्यादा बढ़ा रही है, लेकिन हम उनकी स्ट्रैटेजी को भूलेंगे नहीं। भले ही कोई आरफा खानम शेरवानी हो या भले ही कोई रशीदा और राशिदी राशिदी हो, ये जो आज बैठ करके मोदी भक्ति करने की कोशिश कर रही है, उनके अंदर भीतर में क्या चल रहा है वो भी मुझे पता है, वो भी मुझे पता है। हम क्या भूल जाएंगे आप या और, और मैं क्या भूल जाएंगे कि अफजल गुरु ने क्या किया, याकूब मेमन ने क्या किया? हम क्या भूल जाएंगे कि मेरा और आपका पैसा, टैक्स का पैसा, हमारे हमारे माता पिता का पैसा अजमल खसब पर लगाया गया तीस करोड़ रुपए, और उसको जानबूझ करके मुसलमान मुस्लिम एडवोकेट दिया गया ताकि उसकी भावनाओं को समझ सके। अजमल खसब की भावनाओं को समझा जाता था। हम क्या भूल जाएंगे निर्भया के आरोपियों के लिए साढ़े चार बजे सर्वोच्च न्यायपालिका खुलता था?
तो नाज़िया जी,
हम क्या भूल जाएं कि यही विंटर सेशन में असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि अगर बीस और मुसलमान मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते तो अफजल गुरु की जान नहीं जाती। ये अब ये जी
नाज़िया जी, आप ये जो जितने तथ्य आप गिना रही हैं, सच में ये याद करने का वक्त है, लोगों को पता होना चाहिए। और आज जिस तरीके से पीएम मोदी ने इनके मैनिफेस्टो की बखियां उधेड़ी हैं, उसमें किस तरह से मिर्ची लगी है कांग्रेस को, जबकि सच्चाई तो बयां की है। इस देश में कितने लोग हैं जिनको मैनिफेस्टो में क्या लिखा जाता है पता होता है, हिडन एजेंडा ही तो है ये कांग्रेस का। और अगर इसके बारे में पीएम मोदी ने बोला है तो गलत क्या बोला है? आप और मैं, हमारा जो टैक्स जाता है वो किसके लिए इस्तेमाल होता है? इनको बड़ी तकलीफ हो रही कि पीएम मोदी ने कहा कि ज्यादा बच्चे पैदा करते हैं, घुसपैठियों में ये पैसा बांटा जाएगा, तो क्या उनको बांटा नहीं जाता है? दिल्ली में कितने रोहिंग्या बसे हुए हैं, केजरीवाल की सरकार किस तरह से उनकी मदद करती है, बंगाल में क्या हो रहा है आप बेहतर जानती है। तो ये सब टैक्स पेयर का पैसा ही तो जो है जो यहाँ वहां इस्तेमाल हो रहा है। अगर ये बात पीएम मोदी कांग्रेस के मैनिफेस्टो की उठाकर बताते हैं तो दिक्कत कहाँ है?
नहीं, आज तो मैं सुबह में बड़े नेशनल न्यूज पर थी और मैं डिबेट देखी हूँ, तो मैं तो मोदी जी पर गुस्सा हुई हूँ कि आपने इतने देर में क्यों बताया। पहला चरण तो हो गया, दूसरा चरण छब्बीस को है, आपने आपने इतने देर में मैनिफेस्टो क्यों पढ़वाया? आपको तो पहले पढ़वाना चाहिए था या हमें बताना चाहिए था। हम पढ़ पढ़ करके भीड़ लगा करके बताते कि कांग्रेस का मैनिफेस्टो मुस्लिम लीग का मैनिफेस्टो है। और कौन से मुसलमान देश में मुसलमान बेटियां खुश हैं? pakistan में मुसलमान बेटियां खुश है, सरेआम उसका कपड़ा उतारा जाता है। ईरान में मुसलमान बेटियां खुश है। अरे मुसलमानों का हालत तो ऐसा हो चुका है मुस्लिम कंट्रीज में कि लोग मस्जिद नहीं जा रहे हैं। करोड़ों से ऊपर तो pakistan में एक्स मुस्लिम्स हो गए हैं, हमारे भारत में करोड़ों से ऊपर एक्स मुस्लिम हो गए हैं। इस्लाम का तो यह हालत हो चुका है। तो किसको पैसा भरने के लिए कांग्रेस ने ये मैनिफेस्टो बनाया है? असदुद्दीन ओवैसी को, तौकीर को, मदनी को, सलमान को, किसको किसको भरने के लिए ये मैनिफेस्टो बनाया है? मैं एक चीज बताना चाहती हूँ कि अमानतुल्लाह को कैसे कैसे कोई भूल जाएगा जो दस दस हजार की गड्डियां मुसलमान रोहिंग्या को देता था, बांग्लादेशी घुसपैठिया को देता था और उसको एयर कूलर जाकर के पहुंचाता था। और जैसे ही सी ए ए की बात आई तो अरविंद केजरीवाल जो अभी जेल खट रहे हैं वो क्या कहे कि छिनताई बढ़ जाएगा, बलात्कार बढ़ जाएगा, मतलब हिंदू आएंगे तो बलात्कार और छिनताई बढ़ जाएगा, और मुस्लिम मुसलमान घुसपैठिया रहेंगे तो उसको दस हजार की गड्डी और एयर कूलर मिलेगा।
फ्रिज मिलेगा, फोल्डिंग मिलेगा सोने के लिए। तो ये तो ये तो ये लोग अपना चिट्टा मिट्टा खुद ही खोल रहे हैं। कैसे भूल जाए बंगाल का हिंदू कि यही यही महुआ मोइत्रा ने गॉडेस काली के काली माँ के मुंह में मीट दिया था, हाथ में शराब दिया था और सिगरेट दिया था। और अभी दो दिन पहले वो कह रही है कि उनको एनर्जी मिलती है सेक्स से। चार महीना पहले पता चला कि उन्होंने उन्होंने डेमोक्रेसी टेम्पल जो पार्लियामेंट है उसको सट्टा का बाजार बनाया था।
हम्म।
कैसे भूल जाए? पांच महीना पहले मैंने आपके साथ सेशन किया है कि वो किस तरीके से शशि थरूर के साथ जाम से जाम टकराते हुए और सिगार पीते हुए नजर आई थी छोटे छोटे कपड़े में। कैसे भूल जाए? कैसे भूल जाए कि बार बार ममता बनर्जी ललकारती है बंगाल के घुसपैठियों को कि जिहाद होगा। ईद की नमाज में ममता बनर्जी ने कितना भड़काऊ भाषण दिया, ये तो कुरान में नहीं इजाजत मिल रहा है।
हम्म।
तो इसका मतलब है कि मुसलमान ना इस्लाम मान रहा है, ना हदीस मान रहा है, ना सुन्नत रसूल मान रहा है। मुसलमान भारत का सिर्फ ये मान रहा है कि हमको घुसपैठियों को बचाना है और मोदी को हटाना है।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Anju Pankaj जी और नाज़िया इलाही खान जी का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, खासकर जिस तरीके से भारत की बेटी नाज़िया इलाही खान जी ने सनातनियों के बारे में बात की, अब तो हिंदुओं को जाग जाना चाहिए। और दूसरी ओर नाज़िया इलाही खान जी ने जैसे कहा कि बीजेपी के पास उनके जैसे मुसलमान है तो बाकियों की जरूरत क्या है, खासकर ओवैसी की उन्होंने बात की। और साथ ही में कांग्रेस का मैनिफेस्टो की पोल भी नाज़िया इलाही खान जी ने खोली और ये भी कहा कि दुनिया भर में मुसलमान जो है वो इस्लाम को छोड़ रहे हैं, यानी एक्स मुस्लिम की तादाद जो है वो दिन बर दिन बढ़ती जा रही है। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।